बाहर में झमाझम बारिश हो रही हो और उस टाइम पे कुछ गर्मा गर्म मिल जाए तो फिर क्या ही बात है। और अक्सर हम लोग भजिया पकौड़े वगैरह तो बनाते ही रहते हैं, लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं सिर्फ आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जो बच्चे और बड़ों सभी को पसंद आएगी और यह नाश्ता बहुत ही कम टाइम में और कम चीज़ों से बनके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर चार आलू, एक गाजर, एक प्याज, एक शिमला मिर्च लिए हैं। आलू को हमने छील लिया है और सारे सब्जियों को हमने अच्छे से धुल लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, आलू को इस तरह से हम रफली कट कर लेंगे, मतलब कि एक आलू में हम आठ पीस करेंगे। तो इस तरह से थोड़ा सा बड़ा बड़ा साइज़ का ही रखेंगे। अब यहाँ पर हम इस तरह से कढ़ाई या कोई भी बर्तन लेंगे और सारे आलू को हम इसमें डाल देंगे। साथ ही इसमें हम डेढ़ गिलास के जितना पानी ऐड करेंगे और इसे हम सात से आठ मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। तो इसे हमने इस तरह से छोटे पीसेस में कट कर लिया है ना, इससे जो आलू है ना सात से आठ मिनट में अच्छे से बॉयल हो जाएगा। तो जब तक आलू बॉयल हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर सारे सब्जियाँ कट कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाने में बिल्कुल ही टाइम ज़्यादा नहीं लगता है, यह नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने सारे सब्जियों को कट कर लिया है। तो चलिए अब आलू चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आलू भी अच्छे से बॉयल हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, आलू को निकाल लेंगे। तो इसे हम किसी जाली वाले बर्तन में या फिर किसी स्टैंडर के ऊपर निकाल देंगे ताकि इसमें का जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए। जब आपको लगे कि इसमें का एक्स्ट्रा पानी निकल गया है तब इसे एक बाउल में डाल देना है और इसे हम गर्मा गर्म मैश कर लेंगे। तो इस तरह से जब इसे हम गर्मा गर्म मैश करेंगे ना तो ये अच्छे से आलू जो है ना मैश हो जाता है और इसमें बिल्कुल ही लम्स या गुठलियाँ नहीं रहती हैं। तो लीजिए आलू को हमने अच्छे से मैश कर ली है और इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है। तो अभी इसे हम साइड रख देंगे। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम एक छोटा चम्मच तेल ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे बारीक कटी हरी मिर्च और प्याज और इसी के साथ में ये बारीक कटी गाजर और शिमला मिर्च भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए सब्जियों को पकाना नहीं है, बस इसे हमें तेज आंच पे एक मिनट के लिए हल्का सा भून लेना है, मतलब कि सौटे कर लेनी है। इससे क्या होगा ना, जो सब्जियों में एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा ना वो ड्राई हो जाएगा। और साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा हरा मटर भी ऐड कर दिया है, तो ये फ्रोजन मटर है। तो सब्जियाँ यहाँ पर आप अपने पसंद से डाल सकते हैं। अब यहाँ पर सब्जियों को एक मिनट भुनने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये सब्जियों को मैश किए हुए आलू में ऐड कर देंगे। साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे एक चौथाई छोटे चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम चाट मसाला पाउडर ऐड कर देंगे, एक छोटा चम्मच इसमें हम ऑरिगानो ऐड करेंगे। ऑरिगानो ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। तो मिर्च यहाँ पर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं क्योंकि हमने स्टार्टिंग में भी हरी मिर्च डाली हुई है। एक छोटा चम्मच इसमें हम कसूरी मेथी ऐड कर देंगे और टेस्ट को अकॉर्डिंग इसमें हम नमक ऐड करेंगे। अब इसमें ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप इसकी जगह चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं या फिर आपके पास ब्रेड है तो दो ब्रेड को पीस के भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब ये सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हाथ से ही अच्छे से मिक्स होगा, इसे हम हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। अब हम क्या करेंगे ना, हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ये डो जो है ना हाथों में चिपके ना। अब इसमें से इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसका हम छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे।
आप चाहे तो इस नाश्ते को अपने मनपसंद शेप में भी बना सकते हैं, आप चाहे तो इस तरह से इसे रोल का भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सारे बॉल्स को तैयार कर ली है। अब एक छोटा सा काम और कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने तीन चम्मच मैदा ली है, इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और साथ ही इसमें हम पानी ऐड कर देंगे और इसका हम बैटर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए इस तरह से हमने इसकी बैटर को तैयार कर ली है और ये ना ही ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। अब नाश्ते को कोट करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये सेवई। तो ये बारीक वाला सेवई है, आप इसके जगह ब्रेड क्रम भी ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से एक बॉल्स लेंगे, मतलब कि नाश्ते वाला बॉल्स लेंगे और इसे हम बैटर में पहले डिप करेंगे। उसके बाद इसे हम सेवई में कोट कर लेंगे। तो इस तरह से जो नाश्ता है ना, बाहर से एकदम क्रिस्प बनती हैं। आप इस नाश्ते को 15 से 20 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो पहले आप क्या करें ना, इसे एक घंटे के लिए फ्रीजर में रख दें और जब ये हल्का सा टाइट हो जाए ना, तब आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या फिर किसी भी जीपर लॉक बैग में रख के आप इसे फ्रीजर में रख दीजिए और इसे आप पंद्रह से बीस दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। और जब भी आपको मन करे तो इसे आप थोड़ी देर पहले निकाल लीजिए और इसे आप फ्राई कर लीजिए। आप इस नाश्ते को ना छोटे मोटे घर के पार्टी में भी बना सकते हैं, किसी मेहमान के आने पर या ऐसे नाश्ते के लिए तो बना ही सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए ना तेल यहाँ पर आपको अच्छे से गर्म कर लेना है। इस बात को आपको खास ध्यान देना है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, तभी आपको इसमें नाश्ता डालना है। और जब एक साइड से फ्राई हो जाएगा ना, तभी इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे और दोनों साइड चेंज करते हुए इसे हम अच्छे क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो इसे फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि सारे चीज़ पहले से पके हुए हैं। बस हमें ऊपर से ही अच्छा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और ये बहुत ही बढ़िया से फ्राई हो गया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसे देखिए ये कितनी टेम्पटिंग लग रही है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए इसी तरह से बाकी का भी नाश्ता फ्राई कर लेंगे। तो समोसा कचौरी पकौड़ी तो बनाते ही रहते हैं, एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इस नाश्ते को बनाने में भी कोई भी तामझाम नहीं है और यह नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.